जय हिंद। आइए हम लोग RCEP से संबंधित एक CURrent Affairs मतलब समसामयिक घटनाओं के बारे में जो है इसका विश्लेषण या फिर इसके बारे में एक समरी जानने का प्रयास करेंगे। RCEP है क्या, ठीक है, इससे भारत क्यों जो है दूर हटा, भारत अगर इसमें इस से अगर इस डील से जुड़ता तो भारत के ऊपर क्या नकारात्मक प्रभाव पड़ते, या फिर अगर भारत जुड़ता तो किस प्रकार RCEP के समीकरण को प्रभावित करता, ठीक है, इन तमाम चीज़ों के बारे में और इसके क्या-क्या जो है ना कह सकते हैं निगेटिव और पॉजिटिव सिग्निफिकेंस और इम्पैक्ट होंगे, इसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। तो RCEP के बारे में पहले जान लेते हैं। देखिए RCEP आप मतलब इसका अगर आप फुल फॉर्म देखेंगे तो वो है रीजनल कंप्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। एक टर्म यहां आप देख रहे हैं economic, economic in the sense कि आर्थिक, आर्थिक मतलब वैसा जो है कि मतलब ट्रेड एंड सर्विसेज से संबंधित, मतलब अर्थ जगत से संबंधित रखने वाला एक पार्टनरशिप, ठीक है। तो आगे है regional comprehensive, regional in the sense कोई एक पूरे विश्व का नहीं बल्कि एक रीजन का, कंप्रहेंसिव मतलब बृहत, ठीक है। तो ये जो है फर्स्ट जनवरी मतलब आज के दिन से 2022 से मतलब 2022 प्रारंभ हो चुका है, ठीक है, केम इनटू इफेक्ट। RCEP जो कह सकते हैं पार्टनरशिप एक ट्रेड डील जो साइन किया गया था वो आज से उसका इन्फोर्समेंट मतलब वो इफेक्ट में आ जाएगा, उसे लागू करना प्रारंभ कर दिया जाएगा, ठीक है। फर्स्ट जनवरी 2022 मतलब आज के दिन से यह इसका जो है क्रियान्वयन अब प्रारंभ हो चुका है, ठीक है। तो world largest free trade zone है RCEP जो है एक world largest free trade zone है। फ्री ट्रेड मतलब मुक्त व्यापार, जोन का मतलब एक क्षेत्र, यह एक मुक्त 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 मतलब फ्री, कोई भी रोक ठोक नहीं। मतलब ऐसे अगर एक देश से दूसरे देश में जैसे देखते हो पहले क्या होता था, राजा महाराजा जो होते थे किसी भी एक राज्य के, तो अगर दूसरे राज्य का व्यापारी उनके राज्य में सामान बेचता था तो वो कर देता था, कर मतलब टैक्स देता था। तो एक प्रकार के वो ट्रैफिक हुए, मतलब ट्रैफिक और चार्जेस वगैरह रेवेन्यू भी कह सकते हैं। तो अभी भी वर्तमान परिदृश्य में भी जब एक नेशन के दूसरे नेशन के साथ जो ट्रेड डील वगैरह होते हैं, ठीक है, तो उसमें जो है अपने अपने देश जो है वह सोवरेन है, संप्रभुत्व संपन्न जो राज्य हैं वह उनके पास ये कह सकते हैं ना कि एक नैसर्गिक अधिकार है कि वह उसके देश से होने वाले देशों के साथ होने वाले व्यापार में वह या तो ढील दे सकता है या अधिक से अधिक कर भी उस पर लगा सकता है, इंपोज कर सकता है। Is that clear? तो एक प्रकार से यह जो RCEP है, रीजनल कंप्रहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जो कि आज से इन्फोर्स होने वाला है, यह जो एक लार्जेस्ट विश्व का फ्री ट्रेड जोन आज से बन जाएगा, ठीक है, term of trade value, trade value के अनुसार।
यह एक ट्रेड डील था, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जो कि आर्थिक संबंधों से संबंधित है, ठीक है, जिसमें कि 10 ASEAN नेशन है। पहले ट्रेड के कौन कौन मेंबर हैं, मतलब इस ट्रेड डील के RCEP के कितने कितने सदस्य हैं उसके बारे में जाना। 10 तो ASEAN मेंबर है। ASEAN मेंबर क्या हुए? Association of South East Asian nation. देखो एक तो है साउथ एशिया, ठीक है, और एक है नॉर्थ एशिया। तो साउथ एशिया, साउथ में जो है एक मतलब इंडिया वगैरह भी आ जाता है, लेकिन साउथ ईस्ट, ठीक है, जिसमें कि लाओस, कंबोडिया, इंडोनेशिया, पूरा का पूरा वियतनाम, फिलीपींस, मलेशिया, म्यांमार, ये सब देश आ गए। तो South East Asian nation clear है, इसके 10 मेंबर हैं, ठीक है, ASEAN के 10 मेंबर हैं इस ट्रेड डील में, RCEP में, प्लस चाइना और जापान। चाइना है, जापान है, साउथ कोरिया है, ऑस्ट्रेलिया है और न्यूजीलैंड है। तो मतलब 10 देश ये, दो बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह देश इसमें हैं। भारत भी इस डील में साइन करने जा रहा था, लेकिन भारत ने अपने आप को विड्रॉ कर लिया। भारत के कुछ अपने कारण हैं, ठीक है, अपने आप को विड्रॉ करने का। तो ये समझ गए इस ट्रेड डील में कौन कौन शामिल थे, इस डेट क्लियर, ठीक है, क्लियर हो गया। अब इसके उद्देश्य के बारे में जान लेते हैं कि आखिर कोई भी ट्रेड डील होता है, कोई भी द्विपक्षीय, त्रिपक्षीय या बहुपक्षीय संधि प्रस्ताव पर अगर हस्ताक्षर किए जाते हैं तो उसके कोई ना कोई उद्देश्य होता है, एम होता है, गोल होता है। Is that clear? तो वही यहाँ है कि इसका भी उद्देश्य था, RCEP का यह ऑब्जेक्टिव था, एम था, उद्देश्य था कि लोअर ट्रैफिक्स। देखो मैंने पहले ही बताया कि राजे महाराजे हों या वर्तमान में जितने भी सोवरेन संप्रभुत्व संपन्न गणराज्य हैं, वो एक देश से दूसरे देश में अगर ट्रेड होता है, कोई भी व्यापार वगैरह होते हैं, तो उसमें व्यापारी से कर लिया जाता है, ठीक है। तो अब जो है यह जो है एक फ्री ट्रेड जोन बनाने का इसमें प्रयास किया गया है, मतलब ट्रैफिक मुक्त व्यापार होगा, एक एकदम जो है मतलब कोई भी कर की वसूली नहीं की जाएगी एक देश दूसरे देश में। या बायलेटरल भी एग्रीमेंट कई देशों के साथ होता है, जो द्विपक्षीय संधि करते हैं तो वो कह देते हैं कि मैं आपसे भी ट्रेड मतलब कह सकते हैं एक प्रकार से टैक्स नहीं लूंगा, आप मेरे व्यापारी से टैक्स नहीं लेंगे, ठीक है। तो ये अपने अपने नीति होता है अपने अपने देशों को, और यही है दो देशों को ना होकर कई एक देश मतलब बहुपक्षीय देश मिलकर यह संधि करते हैं, जिसमें कि लोअर ट्रैफिक मतलब ट्रैफिक को एकदम लोअर करने का इसका उद्देश्य है, एम है कि इस मुक्त व्यापार संधि के जरिए हम जो एक दूसरों देशों पर जो टैक्स और कर लगाते हैं, कर की वसूली करते हैं, वो एकदम मिनिमम हो जाएगा, लोअर हो जाएगा, एकदम नहीं भी मतलब होएगा, मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं कि ऐसा नहीं कि सारा का सारा कंट्री जो है टेर नहीं ट्रैफिक नहीं लगाएगा, वो चाहेगा तो लगा सकता है क्योंकि वो सोवरेन नेशन है, बट क्योंकि इसमें डील में कहा गया है, ऐसा संधि में कहा गया है कि जैसे कुछ एक पार्टिकुलर वस्तु होंगे, ऑब्जेक्ट होंगे, सर्विस होंगे, ट्रेड होंगे, जिसमें कि हम कर नहीं लगाएंगे, जो चीज उसमें इंक्लूड किया गया है।
ठीक है, तो लोअर ट्रैफिक्स। आगे है ओपन ट्रेड, मुक्त व्यापार, खुला व्यापार, कोई रोक टोक नहीं। एक प्रकार से कह सकते हैं कि सिर्फ सीमाएं तो होगी, लेकिन जैसे चाइना का व्यापारी जापान जा सकता है, जापान का चाइना आ सकता है, साउथ कोरिया वाला चाइना जा सकते हैं, चाइना वाला साउथ कोरिया जा सकता है। फिर उसी प्रकार Myanmar, Thailand, Cambodia, Indonesia, Philippines, ठीक है, ये सब सारे देश जो है एक दूसरे के देश में जो है मुक्त रूप से बिना किसी रोकथाम के, ठीक है, व्यापार कर सकेंगे, अपने सामान को ले जा सकेंगे, ले आ सकेंगे। सर्विसेज वगैरह भी एक दूसरे के कंट्री में बहुत आसानी से किया जा सकेगा। दूसरा इन्वेस्टमेंट। अब जितने बड़ी बड़ी कंपनियां देखते हो, अभी भी मोदी जी जैसे यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका गए या फिर कोई अदर नेशन गए, या कोई अदर नेशन का भारत में जब आता है, मतलब राष्ट्रपति वगैरह आते हैं, तो वो अपने साथ साथ एक बिजनेस का डेलीगेशन लेके आते हैं, बिजनेसमैन का डेलीगेशन पूरा उनके साथ होता है। और वो बताते हैं कि देखो हमारे बिजनेसमैन और आपके बिजनेसमैन दोनों एक साथ इंटरेक्ट करेंगे, दोनों एक साथ संधियां करेंगे। आप वो जो है हमारे देश में कहते हैं कि आइए आइए आप हमारे देश में इन्वेस्ट कीजिए, हम ये ये फैसिलिटी प्रोवाइड प्रोवाइड कराएंगे। और भारत भी कहता है कि आइए आइए हमारे देश में मेक इन इंडिया के तहत इतने इतने सारे फैसिलिटी अवेलेबल है, ईज ऑफ ईज ऑफ डूइंग में जो है भारत इतना अच्छा कर रहा है, भारत में बहुत बड़ा मार्केट है, भारत के कह सकते हैं कि स्किल्ड लेबर है, भारत के पास मैन पावर है, ह्यूमन रिसोर्सेस है, साथ साथ कह सकते हैं कि एक प्रकार से कह सकते हैं ना कि स्टेबल गवर्नमेंट है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, वातावरण अच्छा है। तो तमाम चीज़ें जो हैं अपने अपने देश को जो है कह सकते हैं। और सरकार के द्वारा बहुत सारे ऐसे पॉलिसीज, मेजर स्टेप्स लिए जा रहे हैं, जैसे रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स वगैरह का हटाना, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और टैक्सेशन में सुविधा लाना, जीएसटी लाना। तो बहुत सारे ऐसे स्टेप्स वगैरह जो भारत सरकार उठाती है वो आम देशों में वो बताती है। जैसे मोदी जी जाते हैं तो कहते हैं, ताकि जो है उस देश के जो इन्वेस्टर हैं, उस देश के जो व्यापारी हैं, वो हमारे देश में आके इन्वेस्ट करें। और इन्वेस्टमेंट से क्या लाभ होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, भारत की जीडीपी मतलब इसकी अच्छी ग्रोथ होगी, और ओवरऑल जो है आ, लोगों को कह सकते हैं ना कि प्रोडक्ट की इजीली एसेसिबल हो पाएगा, उसे की एसेसिबिलिटी बढ़ेगी। साथ साथ इंडिया का जो है इंडिजनाइजेशन का प्रोग्राम आएगा, एक एक प्रकार से कह सकते हैं कि नए नए टेक्नोलॉजी डेवलप्ड होंगे। तो ये सब तमाम चीज़ें जो है इसका बेनिफिट होता है इन्वेस्टमेंट का। तो इन्वेस्टमेंट के लिए भी यह ट्रेड संधि जो है आपस में देशों में करने के लिए यह अपनाया गया था। आगे है reduce cost of doing business, और साथ साथ बिजनेस करने के जो कॉस्ट होते हैं उसको भी रिड्यूस करने का, उसे कम करने का प्रयास किया गया। जैसे बहुत सी जगह होता है ना कि जैसे लैंड वगैरह खरीदने में या गवर्नमेंट से अप्रूवल लेने में, इन सब में बहुत सारी समस्याएं मतलब क्रिएट हो जाती है। तो उन सब समस्याओं से ही डील करने के लिए सब संधि किया जाता है, ताकि अगर इस संधि के तहत कोई इन्वेस्टमेंट आए, कोई बिजनेसमैन अगर कहीं इन्वेस्ट करना चाहे तो उनकी जो कह सकते हैं कि एक प्रकार से सारी जो फॉर्मेलिटीज़ होती है ना, चाहे गवर्नमेंट की हो, लैंड परचेजिंग हो या रॉ मटेरियल की एसेसिबिलिटी हो, वो बहुत ईजी हो जाती है। फिर आईपीआर से संबंधित, मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से भी संबंधित है, इस पे भी इसमें चर्चा हुआ है। तो ये इसके उद्देश्य थे, एम थे, गोल थे, लक्ष्य थे, ठीक है, पर्पस था इस ट्रेड डील का, RCEP का। अब इसके कुछ महत्वपूर्ण मतलब सिग्निफिकेंस को जान लेते हैं। तो इट कवर 30% जो है ग्लोबल जीडीपी, सारा का सारा ASEAN नेशन और पांच country, China, Japan, South Korea, Australia और न्यूजीलैंड, ये पूरे के पूरे विश्व के 30% ग्लोबल जीडीपी का हिस्सा है। Is that clear? और twenty six point, twenty six point two trillion dollar की इकोनॉमी होगी, छब्बीस दशमलव दो ट्रिलियन डॉलर, ठीक है। और 2.2 बिलियन पीपल्स हैं इस पूरे के पूरे 15 नेशन मिला के, 2.2 बिलियन पीपल, ठीक है। एंड 90% ऑफ ट्रेड ट्रैफिक जो है एलिमिनेट हो जाएगा। और इस RCEP को इन्फोर्स करने से जो इन ASEAN नेशन में, चाइना में, जापान में, साउथ कोरिया, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के मध्य में जो कॉम्प्लेक्सिटीज था ट्रेड को लेकर, मतलब व्यापार को लेकर, ठीक है, वो जो ट्रेड और ट्रैफिक है वो लगभग 90% से कम हो जाएगा, मतलब आसान हो जाएगा और घट जाएगा। आगे है कॉमन रूल्स और सभी देशों के लिए, ASEAN देशों के लिए के और साथ साथ जो RCEP के मेंबर है, मैंने कई बार नाम बता चुका हूं, ठीक है, सभी देशों के लिए कॉमन रूल बन जाएगा। मतलब पूरे के पूरे जितने भी RCEP के मेंबर होंगे सबके लिए वन पॉलिसी वन रूल आ जाएगा RCEP के अंतर्गत। फिर ट्रेड, ट्रेड स्वाभाविक सी बात है कि इससे ट्रेड बढ़ेगा। कोई भी बिजनेसमैन को जहां चीप लैंड अवेलेबल होगा, जहां चीप रिसोर्स मटेरियल अवेलेबल होगा, जहां कह सकते हैं कि चीप लेबर अवेलेबल होगा। देखिए कोई भी इंडस्ट्री को स्टैब्लिश करने के लिए क्या चाहिए? लैंड, लेबर, रॉ मटेरियल, ठीक है, उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, एनर्जी, तो ये सब सारी चीज़ें की अगर जहां अच्छी उपलब्धता होगी वहां इंडस्ट्री अधिक आना चाहेगा, वहां अधिक इन्वेस्ट करना चाहेगा, ठीक है। तो इसके लिए ये भी कह सकते हैं ट्रेड जो है का मैग्निफिक कह सकते हैं फिकेशन होगा। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से संबंधित भी है। फिर ई कॉमर्स, देखो ई कॉमर्स का तो कह सकते हैं अभी डिजिटलीकरण हो रहा है, भारत में भी जैसे डिजिटल इंडिया चल रहा है तो पूरे विश्व में भी अब फाइव जी सिक्स जी की बात कही जा रही है, तो चाइना इसमें बाजी मारेगा और पूरे के पूरे अपना फाइव जी का एकदम जो है वो प्रचार प्रसार करेगा और पूरे के पूरे अपना टेलीकम्युनिकेशन का पूरे इन्वेस्टमेंट ASEAN में वो अपना पैर पसारेगा, ठीक है। तो ई कॉमर्स के माध्यम से भी व्यापार बढ़ रहा है। तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि हर चीज़ में मल्टी डायमेंशनल इम्पैक्ट होते हैं ईच एंड एवरी एग्रीमेंट का। तो ये इसके सिग्निफिकेंस को हम लोगों ने जाना, इसके महत्व को, इस RCEP ट्रेड डील के क्या महत्व है। आगे है इंडिया जो है क्यों इससे विड्रॉ कर लिया, क्यों इससे जो है इस RCEP से इंडिया भी मतलब इसमें संधि करने वाला था, लेकिन यह अपने डोमेस्टिक फैक्टर को देखते हुए, मतलब घरेलू परिदृश्य और परिप्रेक्ष्यों को देखते हुए उसके जानने के बाद जो है इससे इंडिया जो है विड्रॉ कर लेता है, इंडिया में इस जो है इसमें साइन नहीं करता, ठीक है। ट्रेड इम्बैलेंसेस विद चाइना, देखो चाइना के साथ जो है भारत का ऑलरेडी ट्रेड इम्बैलेंस है, ठीक है, मतलब भारत जो है चाइना में एक्सपोर्ट कम करता है और चाइना भारत में एक्सपोर्ट अधिक करता है, मतलब हमारा चाइना से इंपोर्ट अधिक है, हम वहाँ एक्सपोर्ट कम करते हैं। तो ट्रेड इम्बैलेंस यही है कि हम जो है अधिक मात्रा में चाइनीज गुड्स को खरीदते हैं, तो हमारा जो पैसा है वो चाइना के पास जाता है। देखते हो कभी कभी जब लद्दाख बॉर्डर पे कॉन्फ्लिक्ट वगैरह होता है या अरुणाचल प्रदेश को लेकर जो कॉन्फ्लिक्ट होते हैं या कभी भी चाइना के साथ हमारा विवाद बढ़ता है, ठीक है, तो उसमें हम लोग क्या कहते हैं, बाइकॉट चाइना। कहने का मतलब है कि अब देखो दिवाली वगैरह में जो चला था एक मूवमेंट कि किस प्रकार से चाइनीज़ लड़ी वगैरह होती है, दीपक वगैरह होती है, इनफैक्ट जो गणेश भगवान भी होते हैं वो भी चाइनीज़ में मतलब मैन्युफैक्चर होके आ रहे थे। तो उन सब चीज़ों को बॉयकॉट एक प्रकार से कहते हैं। और जितने भी टॉयज़ वगैरह होते हैं, डॉल वगैरह होते हैं, खिलौने वगैरह, तो इन तमाम चीज़ों को जो है एक प्रकार से, तो चाइना का, चाइना जो है ना प्रोडक्ट बहुत चीप वे में मैन्युफैक्चर करता है, ठीक है। तो उस चीपली प्रोडक्ट जो है भारत के जितने भी इंडस्ट्री और मैन्युफैक्चरर हैं उसे उसके साथ कम्पीट नहीं कर पाते हैं, इसके लिए भारत पर उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसलिए देखते हो चाइना के साथ इम्बैलेंस है, इस कारण भी अगर फ्री ट्रेड होगा तो चाइना तो भाई RCEP के अंतर्गत, क्योंकि अगर भारत उसमें साइन कर देता है RCEP में सदस्य बन जाता है, तो जितने भी चाइनीज प्रोडक्ट हैं वो भारत मार्केट में भरमार लग जाए। और होता क्या है, चाइना फिर हमारा ही पैसा से हमारे ही सीमा पे जो है जवानों को वो मारने का प्रयास करता है। तो नॉट ज्वाइन इस ये जो कारण है। दूसरी बात है एक न्यूजीलैंड का, न्यूजीलैंड में जो है ना मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट बहुत ना चीप कॉस्ट में अवेलेबल है। तो इससे जो भारत में जितने भी कह सकते हैं ना कि अभी भी जो है हमारा पचास प्रतिशत से अधिक आबादी वो कृषि या उससे अलाइड जो कह सकते हैं कि ऑक्यूपेशन होती है उस पर डिपेंड करती है। और अगर भारत इसमें शामिल होता तो वहाँ से जो डेयरी और मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट हैं डेयरी से रिलेटेड वो भारत में जो है कम दामों में इंपोर्ट होता और भारत में जितने भी जो कहते हैं छोटे मोटे किसान हैं जिनका दूध जैसे कोई एक दो गाय रख कर ही अपना जीवन यापन जी रहे हैं और दूध कहीं यहाँ वहाँ डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और उससे उनकी जो है रोजी रोटी और घर चलता है, उनके लिए नकारात्मक इफेक्ट होता और कह सकते हैं निगेटिव। तो मैं तो ये दो उदाहरण देके चाइना और न्यूजीलैंड से बताया, ठीक है। ऐसे बहुत सारे ऐसे डायमेंशंस हैं जिसपे कि जो है यह निगेटिवली इम्पैक्ट करता है। इस that clear? क्योंकि भारत जो है अभी मेक इन इंडिया पर अधिक जो है फोकस कर रहा है। इंडिया जो है कह सकते हैं ना कि अपनी इंडिजनाइजेशन जो है इंडस्ट्री, टेक्नोलॉजी इन तमाम चीज़ पे जो है फोकस कर रहा है। तो इसके लिए भी जो अगर उसमें RCEP में शामिल होता तो उसका कहीं ना कहीं भारत की जो अपनी ग्रोथ है वो बाधित होती और जो अभी इसमें आगे है जैसे चाइना सबसे आगे है ये बेनिफिट में होता। Is that clear?
इसलिए इंडिया ने इसे विड्रॉ कर लिया, इसमें साइन ही नहीं किया, शामिल ही नहीं हुआ। आगे है नीड, भारत को क्यों इसमें शामिल होना चाहिए था। देखो भारत क्यों नहीं शामिल हुआ ये तो क्लियर हो गया, लेकिन इसको भारत मतलब हर चीज़ के दो पक्ष होते हैं। भारत को अगर इसमें शामिल होता, मतलब अगर होता तो क्या इसके प्रभाव पड़ते। पहला है कि काउंटर चाइना, चाइना को काउंटर कर सकता था, क्योंकि चाइना के बाद इंडिया ही सबसे अधिक जो है कह सकते हैं एक प्रकार से बिग कंट्री था, बिग नेशन था, चाहे इतनी बड़ी मार्केट है, इतनी बड़ी मैन पावर है, इतना रिसोर्सेस है, ठीक है। चाइना को काउंटर करने के लिए और एक स्ट्रैटेजी बनाई सक, बनाई जा सकती थी कि जापान के भी एक कह सकते हैं ना कि फॉरेन मिनिस्टर ने एक बार कहा था कि अगर इंडिया RCEP में ज्वाइन करता है तो इंडिया, चाइना और साउथ कोरिया का एक ट्रायंगल ग्रुप बना के हम चाइना को काउंटर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अपने अपने पक्ष होते हैं, अपनी घरेलू परिस्थितियों को देखते हुए हम कहीं भी अंतर्राष्ट्रीय द्विपक्षीय, त्रिपक्षीय या बहुपक्षीय जो है संधि करते हैं। Is that clear? तो काउंटर चाइना हो सकता अगर इंडिया इसमें शामिल होता तो हम चाइना को काउंटर कर सकते थे। दूसरा है ग्लोबल स्टेबिलिटी के लिए भी जरूरी था, क्योंकि जब आपस में कह सकते हैं ना ट्रेड होता है एक से दूसरे कंट्री में, तो कह सकते हैं जब पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बढ़ती है तो इसके कारण जो है इंटरडिपेंडेंस के कारण एक ग्लोबल स्टेबिलिटी बढ़ती है। तो पूरे के पूरे इस रीजन के लिए ASEAN मतलब south east Asia, South Asia, Japan, इधर इन तमाम देशों में एक अपनी स्टेबिलिटी आती, ठीक है। आगे इंडिया कंपनी अपॉर्चुनिटीज़, इंडिया में बहुत सारे अच्छे अच्छे कंपनी हैं, जैसे टाटा है, रिलायंस है, अडानी है, या जिनकी भी अपनी अपनी कंपनीज हैं हर एक सेक्टर में, उनको एक अपॉर्चुनिटी मिलता कि तमाम ASEAN देश में जो है, या फिर जो भी जापान हो या चाइना है या फिर अदर जितने भी ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, कंट्रीज़ में अपने इन्वेस्टमेंट को वो प्रमोट कर पाते और बढ़ा पाते। आगे है पेंडेमिक, या पेंडेमिक से जूझने में भी आपस में एक कह सकते हैं सहयोगिता और सहभागिता मिलती। तो ये तो कुछ आयाम थे कि अगर इंडिया इसमें ज्वाइन करता तो, लेकिन इंडिया तो खैर ज्वाइन ही नहीं किया। एनीवे, हम विश्लेषण में कोई भी चीज़ का जब एनालिसिस करते हैं तो दोनों पक्षों को देखते हैं। आगे है चैलेंज, इसमें चैलेंजेस क्या है, जिस जिस कंट्री ने ज्वाइन किया है उसके लिए चैलेंज क्या है। इंडिया तो खैर इसमें ज्वाइन ही नहीं किया, ठीक है। पहला है lack of partnership with the US. सबसे बड़ी चीज़ है कि जितने भी इस ASEAN RCEP का जो ट्रेड एग्रीमेंट हुआ इसमें यूएस शामिल नहीं है। यूएस अपने आप में एक महाशक्ति है, आर्थिक, राजनीतिक और कह सकते हैं कि तकनीक के बिहाफ पे भी आप सोच सकते हैं। तो यूएस का पार्टिसिपेशन नहीं है, इसलिए जो है चाइना इसमें खुला साड़ है, ठीक है। एक प्रकार से कह सकते हैं कि sole driver of the economic growth है, क्योंकि चाइना भी इन तमाम ASEAN देशों के मध्य में, मतलब कह सकते हैं ना कि हंस के मध्य में बगुला, तो वही है पूरे के पूरे ये जो है पूरे के पूरे इस रीजन में ASEAN, South East Asia nation में और जापान में और कह सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड वगैरह में थोड़ी बहुत जापान के पास भी तकनीकें हैं और साउथ कोरिया के पास भी टेक्नोलॉजी है, बट जितना मैन पावर चाइना का है, जितना चाइना तेज़ी से कह सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग गुड को पूरे के पूरे आर RCEP जो है नेशंस में फैला देगा, उतना जो है जापान वगैरह नहीं कर सकता है, ठीक है, क्योंकि जापान एक छोटा देश है, साउथ कोरिया वगैरह या न्यूजीलैंड वगैरह एक छोटा छोटा देश है। तो चाइना जो है पूरे के पूरे ड्राइविंग सीट पर बैठ के और तमाम देशों को स्पॉइल करने का कोशिश करेगा और चाइना अपने आप में जो है प्रॉफिट कमाएगा। आगे है ASEAN कंट्री जो है स्पॉइल होगी और वो वैसे कंट्री जो कह सकते हैं छोटी कंट्री है, ठीक है, स्मॉलर कंट्री जो है के लिए बहुत बड़ा डिसएडवांटेज होगा, क्योंकि स्मॉलर कंट्री के पास ना उतना रिसोर्सेस है, ना उतना इन्वेस्टमेंट के लिए फंड होता है, ना उतना कह सकते हैं कि स्किल्ड लेबर होते हैं, और एक प्रकार से ना ही उनके पास उतनी डेवलप्ड टेक्नोलॉजी है, ठीक है। और तो इस प्रकार से जो है जो छोटे छोटे कंट्री है ना ASEAN के, उनका जो है इस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो एक प्रकार से RCEP का पूरा का पूरा हम विश्लेषण करने का प्रयास किया, आज से यह इन्फोर्स होने वाला है। Is that clear? खैर सभी कह सकते हैं कि जितने भी एग्रीमेंट होते हैं, either they are bilateral, trilateral और multilateral, each and every agreement has some positive as well as some negative effect, ठीक है। कंट्री उसके मध्य में जो है फिर अपना बैलेंस बना के चलती है, वो अपने देश के अनुसार निर्णय लेती है। तो जितने भी देशों ने इसमें साइन किया है, अब देखिए ये एक कहाँ तक इसका डेवलपमेंट हो पाता है और इसकी जो है प्रोग्रेस जो है ASEAN की प्रोग्रेस ऑलरेडी जो है ना एक एग्जाम्पल के तौर पर देखा जाता है, ठीक है। लेकिन RCEP की प्रोग्रेस और डेवलपमेंट और हार्मोनी एंड पीस ये किस ओर ले जाएगी वो आने वाला समय बताएगा, ठीक है। तो इसके लिए अब हम इस, इसे मतलब इस टॉपिक को यहीं समाप्त करते हैं। And if you are the first time on my channel, then like it, share it as well as subscribe it. Also press the bell icon. And if there were any queries, comments, suggestion, advice, you may comment in the comment box. Thank you once again. Have a great day.